द्वारका मोर से मात्र सवा किलोमेटर के डिस्टंस के उपर ही बहुत ही शान्दार बहुत ही खुपसूरत तू भी एचके का फ्लैट दोस्तो कि अ जच किलो तूलिष के लिए उपार बहुत ही जचके का फ्लिए खुपस्त पार बहुत ही हुआ कि अ कि नमश्कार दोस्तों मैं हर्शोट वहलेकवार अफिट से स्वागत करता हूं अपने यूटूब चैनल वेस्दिली प्रॉपटीज पे दोस्तों वेस्दिलिस का एक ही सपना दिली शेहर में सबका घर हो अपना आज मैं हार्शोटवाल आपके सामने लीकर आया हूँ दौरकामोर से मात्र सवा किलोमेटर के डिस्टनस के उपर इस शांदार बहुती खुबसूरत तूभी है दोस्तों जिसके जो की बहुती रीजनेबल भाइज में बहुती शांदार परईज में और मैं अगर इचल उसके बात करता हूँ कनेक्टिविडीज की बात करता हूं इस लोकेशन की लोकालिटी की तो बहुत ही मतलब एकदम पीसफुल लोकालिटी है जैसे आप देख सकते ही जो मेरे पीछे व्यू दिख रहा है सीधा यह अपने पास द्वार का टाच होता है अगर हम लोग इसके अपने ऑपोजिट साइ आगे का मैं आपको सब कुछ बिखाने से पहले मैं दिखाना चाहूंगा आपको इसका फ्रेंट एलिवेशन तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसका फ्रेंट एलिवेशन तो आए दोस्तों आपको बिल्दिंग के फ्रेंट एलिवेशन पे सबसे पहले मैं आपको बिल्दि बहुत ही शांदार लग रहे हैं यह से देखने में जैसे जितनी खुबसूरत है बिल्डिंग अंदर से भी उत्रे ही खुबसूरत फ्लाइट है दोस्तो अपने पास तो चलिए दोस्तो यह तो था प्रेंट टेलिवशन अब देखते हैं इसका पार्किंग गरिया तो आईए पूरा बिल्डिंग का साइज आता है 300 में हम लोगों ने क्या किया इसमें पीछे चार वन भी एज के निकालें और तीन टू भी एज के निकालें जो कि बहुत ही शांदार है और बहुत ही अच्छे स्पेशल साइज है पचाइप चाज गच के ठीक है तो सबसे पहले देखते आप इस पार्किंग को यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो यह आगे अपने पास उस अजाता है पुरा कंप्लेटली और यह अपने पास आगे दोस्तों उसका स्टेर्केस पार्किंग में काम कामेंगा एक बार दिखाएंगे पीछे पूरी बैक साइड तक पूरी पार्किंग आ रही है ये नीचे सारे वाटर सेक्शन आ रहे हैं दोस्तों देख सकते हैं आप वाटर सेक्शन के अदर अपने पास दिल्ली जलबोट और समर्शीवल दोनों ही पान बले बले हैं आपे ठीक है वहाँ पर उस साइड कॉर्णर के अंदर हम लोगों ने सारा का सारा इलेक्रिसिटी पॉइंट दिया है पूपपेड लाइट जो आन मिलेंगी उनसे आपको बहुत ही आसानी होगी आपको उपर की लाइट नहीं कर दी हैं तो एक बहुत ही शांदार सा एक अपने को एक बहुत खूपशूरा सा व्यू मिल रहा है आप इस स्टेर्स के अंदर भी तो आईए दोस्तों चलते हैं अ उसी तरीके की सेम लाइट से अपने उपर तक यहां पर दीवे देख सकते हैं इसको खुपसूरत और शांदर तरीके से सजाया है अगर सारी लाइट सो पूजाती है तो फूपएड लाइट आपकी ऑन रहती है तो चलिए दोस्तों यह तो थी अपनी लॉबी अरिया की बा आपके पास फ्लैट भी होगा अपर ग्राउंड आपके पास ऊपर आपकी रूप भी होगी जिसमें आप बैट सकते हैं अपना चोटा मूटा काम कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अपने अपना फ्लैट तो दोस्तों अभी हम करें अपने ड्राइंग एरिया में ड्राइंग डाइमेंशन अपने पास दोस्तों आता है जिसमें हम लोगों ने बहुत ही खुपसूरत डिजिटल टाइस का यूज किया है और जिसका रिफलेक्ट आप ऊपर देख सकते हैं मेरी फॉल्स इलिंग में लाइट्स लगी है जो कि मेरी उपर इतनी फॉल्स इलिंग में लाइट इसे हैं वो सारी भी सारी इसको रिफलेक्ट कर रही है इसके खुपसूरती में चार चान लगा रही है दोस्तों आप देख रहे होंगे किस तरीके से इसके इंदर जूमर ने बहुत ही खुपसूरत लगाया है मैंने यहां पर ठीक है हर चीज मैंने प्रीमिम कॉलिटी की य लेटी पैनल के अंदर हाई ग्लॉस माइका का यूज किया है वो क्रीम एंड ड्राउन कलर की हाई ग्लॉस माइका है जो कि यहां पर ब्लैक कर रही है यह नहीं कि बहुत ही शांदर और बहुत कुपसूरत लग रही है लगने के बाद और चोटी-चोटी जो इसके अंदर ल और वायर के साथ यहां देख सकते दोस्तु आप आये दूस्त चलते है अपने अपने कावन बात रूम के तरफ्टो आट मैट पिनिश टाइल का यूज किया है इसी के साथ साथ मैं आपको दिखाना चाहंगो जो हमारी टाइस के जो कॉंबिनेशन है ग्रे एंड थोड़ा सा इसके अंदर हम लोगों ने येलो शेट के अंदर अपना हाइलेक्टर और लाइट टाइल का यूज किया है जो कि वाल मैं आपको बातरों टरी शाफ चाहिए जो कि आपके बातरों को करेंगा तो है आपके यहां पर फच्छावर के लिए पॉइंट आपना यह यहां पर लग जाती है दोस्तों देख सकते हैं यहां या यह जोंब पर उसका वाशेशन आ जाएगा एक भी सारी चीज्वे आपक तो दोस्तों यह तो था अपना common bathroom अब चलते हैं अपने kitchen area की तरफ तो आए दोस्तों बिल्कुल ठीक इसी के साथ मेरा kitchen है बहुत चोटा सा है लेकिन बहुत शांदार और बहुत पूपसुरत amazing है यानि कि मैं उसको इतना चोटा नहीं कहूंँगा 50 गज के अगर आप इसको दोना चाहें वाश करना चाहें तो अराम से वाश कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंँगा यहां पे इसका घीजर का एरिया यहां पे घीजर और आरव पॉइंट कर सकते हैं चिमनी के लिए मैंने एक separate पाइं बनाया है नीचे जिपना भी क तौनलेक्वाइस के साँ पूरी की पूरी बास्केट साइप और तरदुरिया यह भी सारह है? में जुक्षाया के साथ बाल शेड चारब के साथ है जिसका ऐसाद बहुत ही खुपसूरत लग रहा है तो दोस्तों ये तो था पना किचन को तरफ भर चलते ऎे ड़ तोड़ा सा अलग है वहां मैंने थोड़ी ग्रेक्ट जो जिसे हम कहते हैं उस तरीके की टाइज उसकी हैं बट यहां मैंने सिंपल सोबर क्रीम शीट कलर की टाइज उसकी हैं दोस्तों इसी के साथ मैं आपको इसके फॉल्स निंगे डिजाइन दिकाना की बहुत ही जो कि इस बेडरूम को चार चार लगा देती है दोस्तों फैन लगा के दे रहों वाल पेपर दोस्तों 5000 वाल पेपर की चॉइस दूँआ आपको मैं उन 5000 वाल पेपर में से आप कोई भी अपना चॉइस करके लगा सकते हो ठीक है इसी का अटैच बाथरूम वाँ वाँ बाथरूम को यूज किया है यहां पर टाइल का जो है वाइट और ब्लैक कलर की और टाइल यूज किया वह भी हमने ब्लाक क्रीम शेड की किया जो कि हमारी बाहर के या अंदर कमरे की से मैचिंग होती है पूरी-पूरी ठीक हो तो इसी के साथ जैसे मैंने आपको कॉमन अब जब आजाएंगे आप तो मैं आपको लगा के दूगा अब दोस्तों चलते इसके विंटीलेशन रिया की तरफ यह आ गया वेंटीलेशन कैसे कि दोनों बेड्रूम बालकनी नहीं तो आप यह देख सकते हैं इसका बेंटीलेशन हो गया यह यहां पे इजिली आप अप आपने दूसरे बेड्रूम की तरफ जिसमें मैं आपको बालकेनी भी दिखाऊंगो दोस्ते इस बार तो आए दोस्तों चलते हैं अपने बालकेनी अरिया की तरफ तो माई सेकेंड बेड्रूम जो की बहुत ही बहुत ही गुफसूरत है मैं अब इसकी तारिट में आप नहीं करूंगा क्योंकि आपको बताईने मुझे कमेंट्स के अंदर कि मैंने आपको क्या दिखाया और आपने क्या दिखाया ठीक है दोस्तों जैसा कि मैंने उस वाले बे यह अच्छ है और यह होंगे अपने पास दौस्तों अटैच कि है अल्मीरा बेड्रूम की मैं बात करूं से वह यह आए ड्यमेंशन की बात करता हूं तो बहुत और बहुत है कुछ फूरत है थीठकाई तो चलते हैं अपने ऐब filedकरनी एरिया के अंतर बगेनिकी मैं बात करता हूं दोस्तों तो बालकरनी का अरिया है जिसमें अपना घर के कपड़े द्वोने का सराँ से कर सकते हैं तो जैसे eraser कि मैंने आपको भी वह वाला एडे दिखा यह ता यहां जहां पर मैंने अपना वाशिंग एरिया का टैब लगाया है यहां पर पावर पॉइंट यूज किया है इसी तरीके से मैं यहां पर आपको कपड़े सुखाने की रॉड लगा के दूँगा मतलब हर चीज की फैसलेटी दोस्तों आपको यहां पर मिलने वाली है जो भी आपको फैसलेटी होगी तो चलते हैं अपने ड्रॉइंग एरिया की तरफ और आगे की बात करते हैं तो जैसे की दोस्तों अपका ऑपकाः व SARAH ख घीया है जैसे के या हम आप लेह से कहते हैं पूरा का पुरा फLY्र आप योड스ंग सी जिसके दोनों तो हम हैं अपने पास पूंप cokeटी वी क्योंकि बहुती शान्दार उच्वर्ट वर्मेसिंग है जिसके दोनों जो है अपने पास वो कंप्लीट्री वेंटिलेशन में है एक उपके साथ बालतरी एक उपके साथ विंडोर एक है दिन में यहां पर रॉष्णी के लिए आपको कोई कॉप्रम वाली बात नहीं दिन में आपके दुष्णी की लिए आपके जिस्टेंस की में बात करता हूं तो इस अपने पास द्वार का मोंन मेंट्रो शेचन जेता है इस द्वार का में मेंटर विजिट करने के लिए आप स्फीन पर द्वार की देश्ट नियुए अब कर सकते हैं मेरे ऑफिस में आगे बिजिट कर सकते हैं और मैं आशा करता हूं उमीद करता हूं आपको फ्लैट मेला बहुत पसंद आया हुआ मेरे लाइट शेट सब्सक्राइब करें हमेशा की तरह प्यार दे और ऐसे ही खुशुलक और अमेजिंग प्लैट में आपके लिए और भी लेकर आता हुआ इसी आशावर्सियुनित के साथ मैं आशावर्पार आप से इजादत लेता हूं नमस्कार जैहें जैभारत